Hello everyone, Champaran study point पे एक बार आपका फिर स्वागत है। आज से हम शुरू करने जा रहे हैं north america के मैप को, उत्तरी अमेरिका को। तो जैसे हमने एशिया को पूरा डिटेल में पहले पॉलिटिकल, उसके बाद फिजिकल, उनके सभी महाद्वीप, पर्वत, पहाड़, झरने, नदियाँ, जैसे हमने उनको कवर किया है, उनमें जो भी उनके देश के, एशिया में जो देश के जो मुख्य शहरें हैं, तो वैसे ही इसको भी हम कंप्लीट करेंगे उत्तरी अमेरिका को। तो आज से हम ये उत्तरी अमेरिका का सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। लगभग चार पाँच वीडियो इनकी भी आएंगी, क्योंकि इनमें पॉलिटिकल से लेकर फिजिकल तक पूरा कवर करना होगा, तो इसलिए वीडियो लंबा होगा तो घबराइएगा नहीं। तो सबसे पहले हम देखेंगे उत्तरी अमेरिका की स्थिति क्या है। तो देख सकते हैं आप यहाँ जो उत्तर में है आर्कटिक महासागर है, इसके पश्चिम में देखिए ये है नॉर्थ पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर, इसके पूरब में देखिए नॉर्थ अटलांटिक ओशन यानी कि उत्तरी अटलांटिक महासागर। देखिए ये उत्तरी आप जो देख रहे हैं ये कोई दो महासागर नहीं, एक ही महासागर का उत्तरी भाग है। देखिए ये है पैसिफिक ओशन और ये है नॉर्थ अटलांटिक ओशन। तो हमने देखा कि north america के उत्तर में आर्कटिक महासागर है, इसके पश्चिम में प्रशांत महासागर है पैसिफिक ओशन, और इसके पूरब में हम देख रहे हैं नॉर्थ अटलांटिक ओशन यानी कि अटलांटिक महासागर। और मुख्य रूप से यहाँ आप देख रहे हैं दो खाड़ियाँ हैं जो बड़ी बड़ी हैं। ये है हडसन बे, ये देख रहे हैं आप, ये है हडसन बे। और देखिए दक्षिण में है ये है मैक्सिको की खाड़ी। देखिए खाड़ियाँ तो यहाँ बहुत सारी हैं, इसको हम अलग वीडियो में कवर करेंगे, पूरी खाड़ियाँ और जितने भी छोटे छोटे सागर हैं उसको हम अलग वीडियो में कवर करेंगे। लेकिन जो दो खाड़ियाँ हैं वो बहुत बड़ी बड़ी हैं। एक जो दक्षिण में है मैक्सिको की खाड़ी, ये है मैक्सिको सिटी, मैक्सिको देश है ये उत्तरी अमेरिका का। और ये है हडसन बे, हडसन की खाड़ी जो उत्तर में है। तो दो खाड़ियाँ यहाँ आप देख रहे हैं। तो हमने देखा उत्तरी अमेरिका की स्थिति जिसके उत्तर में आर्कटिक महासागर, और देखिए ये बेरिंग जल संधि के द्वारा रसिया से अलग हो रहा है। रसिया जो एशिया का पार्ट है, यहाँ देख रहे हैं ये पश्चिम में, ये है अलास्का जो अमेरिका का ही भाग है। और देखिए ये है रसिया, रसिया से ये है चुक्की सागर और ये है बेरिंग सागर। और ये चुक्की सागर और बेरिंग सागर को मिलाने वाली जो जल संधि है उसे बेरिंग स्ट्रेट के नाम से जाना जाता है, बेरिंग जल संधि। और ये रसिया का पार्ट है जो एशिया का भाग है। और ये है अलास्का जो उत्तरी अमेरिका का भाग है। तो इन दोनों के बीच जो जल संधि है वो है बेरिंग की जल संधि। और ये उत्तरी अमेरिका जो है वो रसिया से बेरिंग जल संधि के द्वारा अलग हो रहा है। वैसे ये जो ये जो फैक्ट मैं बता रही हूँ इसको मैं एशिया में बता चुकी हूँ, क्योंकि एशिया का जब मैंने सागर कवर किया था और सारे स्टेट को कवर किया था उसमें ये भी मैंने कवर किया था, फिर भी मैं यहाँ बता दे रही हूँ रिकॉल के लिए। तो आइए देखते हैं उत्तरी अमेरिका में कितने देश हैं।
जाने से पहले हम देखते हैं कुछ मुख्य अक्षांश रेखाएँ हैं जो महत्वपूर्ण देशों से होकर गुजर रही हैं। वैसे जब मैंने ये वीडियो शुरू किया था, ये सीरीज जो मैं वर्ल्ड मैप का शुरू किया था, उसके फर्स्ट या सेकंड वीडियो में ही मैंने बताया था जो आर्कटिक ओशन है, सॉरी आर्कटिक जो ये वृत्त है और ये कर्क रेखा है और जो मकर रेखा है और भूमध्य रेखा, उस पर पड़ने वाले सभी देशों को मैंने कवर कर दिया था उस वीडियो में। फिर भी मैं यहाँ एक बार फिर से रिवाइज के लिए बता दे रही हूँ। देखिए ये है आर्कटिक वृत्त और देखिए ये रसिया से होते हुए, ये बेरिंग स्ट्रेट होते हुए, ये अलास्का जो यूएस का भाग है यानी कि अमेरिका का भाग है, तो उससे होते हुए ये है कनाडा, कनाडा होते हुए ये ग्रीनलैंड और ये है बैफिन आइलैंड, बैफिन द्वीप, द्वीपों को हम अलग वीडियो में पढ़ेंगे। और ये ग्रीन ग्रीनलैंड होते हुए ये, ये जा रही है रेखा, ये आर्कटिक वृत्त। तो सबसे पहले हमने देखा आर्कटिक वृत्त को। अब देखते हैं हम इसमें कर्क रेखा किन किन देशों से होकर गुजर रही है। कर्क रेखा आप देखे होंगे कि भारत के एकदम बीचों बीच से होकर गुजरती है आठ राज्यों से। तो ये है कर्क रेखा, तो ये है कर्क रेखा, जो यही कर्क रेखा है जो भारत के आठ राज्यों से भी होकर गुजरती है। तो आप देख रहे हैं ये मैक्सिको को, मैक्सिको के एकदम बीचों बीच से होकर जा रही है। ये आप यहाँ याद रखिएगा, ये अमेरिका से होकर नहीं गुजर रही है, ये मैक्सिको से होकर गुजर रही है। और ये है कैलिफ-, कैलिफोर्निया, ये कैलिफोर्निया पेनिनसुला है। और देखिए ये है कैलिफोर्निया की खाड़ी, तो यहाँ से होके ये कर्क रेखा गुजर रही है, मैक्सिको होते हुए, गल्फ ऑफ मैक्सिको होते हुए, मैक्सिको की खाड़ी होते हुए ये, ये है क्यूबा, ये क्यूबा से टच करते हुए गुजर रही है। तो हमने देखा यहाँ कैलिफोर्निया, मैक्सिको और ये है गल्फ ऑफ मैक्सिको, मैक्सिको की खाड़ी, और ये क्यूबा द्वीप से टच करते हुए, ये बहामास द्वीप है, ये बहामास द्वीप होते हुए ये जा रही है। तो इस तरह हमने देखा कर्क रेखा को। अब आइए देखते हैं अब उत्तरी अमेरिका में कितने देश हैं और उनकी राजधानियों को देखते हैं। north america का एक फ्रेश मैप जिसमें हम देखेंगे देशों को। तो ये जो येलो कलर का पार्ट आप देख रहे हैं ये अलास्का है, और ये अलास्का जो है ये देख रहे हैं आप, ये अलास्का देख रहे हैं आप, ये है कनाडा ग्रीन कलर का। तो ये अलास्का जो येलो कलर का पार्ट है ये यहाँ तक विस्तृत है, कनाडा के जो तटीय भाग हैं उसमें भी ये फैला हुआ है अलास्का। और ये जो अलास्का है ये यूएस का भाग है, इसलिए ये कोई अलग देश नहीं है। यहाँ आप देख रहे हैं यूएस भी यहाँ मेंशन है इस मैप में। तो ये जो अलास्का है यूएस का भाग है। तो पहले हमने देखा अलास्का को जो यू यूएस का पार्ट है। उसके बाद देखिए ये है ग्रीन कलर में कनाडा। आपने वो फैक्ट्स पहले ही एशिया के जो एशिया का वीडियो है उसमें ही देखा होगा कि जो सबसे बड़ा देश है पूरे विश्व में वो सबसे पहले रसिया है, उसके बाद ये कनाडा है दूसरे नंबर का। तो ये कनाडा जो है ये दूसरे नंबर का सबसे बड़ा देश है।
तो ये है ग्रीनलैंड, ये एक द्वीपीय देश है और इस पर जो है ये भले ही आपको उत्तरी अमेरिका के पास दिख रहा है, लेकिन इस पे जो अधिकार है ये ग्रीनलैंड पे, ये इस पे डेनमार्क का अधिकार है। इसे मैंने यूरोप के, यूरोप वाले पार्ट में कवर भी किया है। ये डेनमार्क का अधिकार है इस ग्रीनलैंड द्वीप पर। लेकिन देखने में तो आपको इसकी भौगोलिक स्थिति तो आप देख रहे हैं उत्तरी अमेरिका के पास है, लेकिन इस पर जो अधिकार है वो डेनमार्क है, डेनमार्क का है। डेनमार्क जो यूरोपीय देशों में आता है। तो इस तरह हमने देखा अलास्का को, ये है कनाडा ग्रीनलैंड का, तो ये है कनाडा। और फिर हम देखते हैं यहाँ है, ये है यूनाइटेड स्टेट, जो अमेरिका बोलचाल की भाषा में आप जो अमेरिका यूएसए हमेशा सुनते रहते हैं, तो यही है यूनाइटेड स्टेट, ये येलो कलर का, और इसी का पार्ट ये अलास्का भी है। तो फिर हम देखते हैं मैक्सिको, ये है मैक्सिको, ये है मैक्सिको। और फिर देखिए ये ये है मैक्सिको, और ये है ग्वाटेमाला, ये है बेलीज, ये है होंडुरास जो येलो कलर का है, ये है एल सल्वाडोर, ये ये है निकारागुआ, ये है कोस्टा रिका और ये है पनामा। ये पनामा देश है। और यहाँ से जो शुरू होता है वो दक्षिण अमेरिका का मैप शुरू होता है, उसे हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। तो यहाँ हमने देखा पहले पनामा, फिर हमने देखा कोस्टा रिका दो, ये हमने देखा निकारागुआ तीन, ये हमने देखा होंडुरास चार, ये बेलीज पाँच, ये एल सल्वाडोर छः, ग्वाटेमाला सात, मैक्सिको आठ, और ये जो अमेरिका है नौ, और फिर ऊपर हमने देखा ये कनाडा दस। दस देशों को, ये जो दस देश हैं ये मेन लैंड में है, यानी मुख्य भूमि में है। और भी देश हैं उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत, ये कैरेबियन द्वीप में और भी देश हैं, ये देख रहे हैं आप, ये है क्यूबा, ये क्यूबा, हैती, ये Jamaica, Dominican Republic, Puerto Rico, और यहाँ है बहामास। तो इस तरह और भी बहुत सारे देश हैं उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत, उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत, लेकिन मेनलैंड में जो है यही देश हैं जो अभी हमने, ये जो हमने अभी देखा है ये मेनलैंड के देश हैं। ये जो यहाँ है कैरेबियन सागर, सागर वाले पार्ट में हम देखेंगे यहाँ है पूरा कैरेबियन सागर, और ये जो द्वीप हैं ये कैरेबियन द्वीप कहलाते हैं। तो जब हम द्वीप वाला चैप्टर कवर करेंगे, यानी कि जब हम उत्तरी अमेरिका के पूरे द्वीपों को देखेंगे, उसमें हम देखेंगे कैरेबियन आइलैंड को। और एक वीडियो में यदि मैं बताऊं तो वीडियो बहुत लंबा होगा, तो इसलिए मैं अलग-अलग पार्ट में, जैसे मैंने एशिया का कवर किया है पहले पॉलिटिकल, जैसे मैंने अभी पॉलिटि-, पॉलिटिकल बताया, उसके बाद मैं सागर, खाड़ी, उसके बाद द्वीपों को ऐसे ही करके हम कवर करेंगे इनको भी।
तो आप सुना होगा, आपने कुछ नाम सुना होगा जैसे लैटिन अमेरिका, मिडिल अमेरिका और सेंट्रल अमेरिका। और आप सोच रहे होंगे ये सारे ये सारे देश, इसमें कौन-कौन से देश आते हैं, ये एक संगठन की तरह सुनने में ही लगता है। तो मिडिल अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका और लैटिन अमेरिका। तो सबसे पहले हम देखते हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं इनकी राजधानियों को। तो ये है यूएसए यानी कि सॉरी ये है कनाडा। कनाडा की राजधानी है ओटावा। ये देख रहे हैं आप, यहाँ है, ये कनाडा की राजधानी ओटावा है ये। तो ये कनाडा की राजधानी ओटावा है। और फिर हम देखते हैं यूनाइटेड स्टेट यानी कि अमेरिका की राजधानी को। तो ये है अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन, वाशिंगटन डीसी। बिल्कुल अटलांटिक महासागर के तट पर है ये वाशिंगटन डीसी। यहाँ एक खाड़ी भी है जिसे हम खाड़ी वाले क्षेत्र में कवर करेंगे। तो जब आप भी, जब भी आप किसी देश को पढ़ रहे हैं तो उसकी राजधानियों को अगर उसके साथ ही आप देखते चले जाएं तो आपको अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए पहले ये कनाडा की राजधानियों को, राजधानी को हमने देखा ओटावा, और ये है वाशिंगटन डीसी यानी कि नॉर्थ सॉरी यूनाइटेड स्टेट यानी कि अमेरिका की राजधानी। और फिर हम देखते हैं ये है मैक्सिको सिटी। देखिए ये है मैक्सिको देश और इसकी राजधानी है मैक्सिको सिटी। ये देख रहे हैं, ये है मैक्सिको सिटी। और फिर हम देख रहे हैं ये है ग्वाटेमाला। यहाँ कई सारे देश हैं, जैसे ये है बेलीज, इसकी राजधानी है बेलमोपेन। और ये है ग्वाटेमाला, इसकी राजधानी है ग्वाटेमाला सिटी। और ये है होंडुरास, इसकी राजधानी है टेगुसियालापा, गजब नाम है भाई। और फिर यहाँ है एल सल्वाडोर, इसकी राजधानी है सेल सल्वाडोर। और ये है निकारागुआ, इसकी राजधानी है मांगुआ। और इसके नीचे हमने एक देखा था एक और देश जो इस मैप में मेंशन नहीं है, वो पनामा, पनामा देश देखा था हमने इसके नीचे, तो उसकी राजधानी थी पनामा सिटी। आप इसके बाद वाले दूसरे मैप में आप देख सकते हैं, या आपके पास जो ऑक्सफोर्ड एटलस वाला जो मैप का बुक है उसमें भी आप देख सकते हैं पनामा सिटी उसकी राजधानी है। तो इस तरह देश के साथ उसकी राजधानियों को हमने देखा। और फिर देखिए उत्तरी अमेरिका का एक फैक्ट है, इसमें जो भी देश हैं वो दो साग दो महासागरों से सीमा अपनी साझा कर रहे हैं। देखिए ये कनाडा को देखिए, ये पश्चिम में प्रशांत महासागर से और पूरब में अटलांटिक महासागर से, दोनों महासागरों से अपनी सीमा बना रहा है। फिर हम यूएस को देखते हैं यानी अमेरिका को, ये भी पश्चिम में ये प्रशांत महासागर से और पूरब में ये अटलांटिक महासागर से सीमा बना रहा है। मैक्सिको को देखिए, ये भी पश्चिम में सॉरी प्रशांत महासागर से पूरब में, ये देखिए ये गल्फ ऑफ मैक्सिको है।
और ये कैरेबियन देश का सॉरी कैरेबियन सागर का एक पार्ट है। तो ये भी देख रहे हैं, ये दोनों तरफ मतलब जलीय तट बना रहा है। और फिर यहाँ आप देख रहे हैं बेलीज को, तो बेलीज और ये है एल सल्वाडोर, यही दो ऐसे देश हैं पूरे उत्तरी अमेरिका में जो एक जलीय मतलब जलीय सीमा साझा कर रहे हैं। जैसे ये कैरेबियन सागर है तो जो बेलीज है ये अपना तट कैरेबियन सागर से बना रहा है, और जो ये एल सल्वाडोर है ये अपना तट इधर प्रशांत महासागर से बना रहा है। तो दो ऐसे देश हैं उत्तरी अमेरिका में जो ये दोनों देश दो महासागरों से या दो तरफ से जलीय क्षेत्रों से घिरे हुए नहीं हैं, और बाकी जितने भी देश हैं उत्तरी अमेरिका में ये कहीं ना कहीं दोनों ओर इनकी तट जो है वो जलीय सी, सीमा है। तो देखिए ये है ग्वाटेमाला, ये कैरेब ये देखिए बहुत ही बारीकी से देखना पड़ेगा, ये है ग्वाटेमाला सिटी। तो देखिए ये कैरेबियन जो सागर है उससे भी अपना तट बना रहा है, इधर प्रशांत महासागर से भी। उसी तरह ये होंडुरास है, निकारागुआ है, ये भी दोनों तरफ अपना तट बना रहे हैं। लेकिन ये जो एल सल्वाडोर है और ये बेलीज है, ये दो ऐसे देश हैं जो अपना तट सिर्फ एक ही महासागर से या सागर से बना रहे हैं। तो इस फैक्ट्स को आप नोट करके लिख लीजिएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम्स में बहुत पूछे जाते हैं। एग्ज़ाम्स में डायरेक्ट आपसे कोई ये नहीं पूछ देगा कि अमेरिका की राजधानी कहाँ है, ये बहुत पहले पूछा जाता था, अब सीधे इनके तटीय और जो मतलब कंफ्यूजन वाले जो भी पार्ट हैं उसी से सवाल ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो ये सब बारीकियों को आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा। देखिए इसके अगले पार्ट में, इसके वीडियो में, इस सीरीज़ के अगले वीडियो में हम देखेंगे इसके अंतर्गत जो भी सागर हैं, ये जो बड़े-बड़े महासागर हैं, इनके अंतर्गत जो भी छोटे-छोटे सागर हैं और जो भी खाड़ियाँ हैं उनको हम देखेंगे, और चैनल्स जो भी हैं उनको देखेंगे। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इसके अगले वाले पार्ट में हम देखते हैं सागरों को। धन्यवाद।